जिद करना सीखो, जो लिखा नहीं मुकदर में उसे हासिल करना सीखो मत ढूंडो मुझे दुनिया की तनहाई में, मुझे I.S. बनना है मैं मश्रूफ हूँ अपनी पढ़ाई में, दोस्त आने भी मारते हैं लोग जवाब देने का वक्त नहीं है, करके दिखाना है, कहने का वक्त नहीं है मेरे दोस्त मानता हूँ, अभी तुझे कुछ नहीं आता, ना अभी कोई बदलाव तुने महसूस किया है I.S. बनने के पूरी प्रोसेस में एक नहीं, बहुत सारे disappointment भी होने वाले हैं बहुत सारे failure आएंगे, बहुत सारा दर्द होगा, कई बार तो खुद का भरुसा तूटने लगता है कई बार खुद के उपर से विश्वास हटने लगता है रोज भगवान से तुम ये सवाल भी पूछोगे, कि आकर इतनी मुसीवते मेरे जीवन में क्यों है लेकिन मेरे दोस्त याद रखना, अगर दूसरों के हिसाब से अपनी जिन्दगी जीते हो दूसरों के विचारों को अपना जीवन मान बैठते हो तो एक दिन खुद को एक पिंजरे में कैद पाओगे माना कि तुझे अभी कुछ दिखाई नहीं दे रहा लेकिन जहां तक दिखाई दे रहा है, वहां तक तो पहुँच आगे का रास्ता अपने आप दिखाई देने लगेगा ऐसा ही कुछ हुआता है चीते के बच्चे के साथ एक बार एक चीते का बच्चा अपनी नौजवानी की दहलीज पर कदम रखता है तो एक दिन वो अकेले ही जंगल में शिकार के लिए निकल पड़ता है उसे इस बात का भरोसा होता है कि आज कोई न कोई शिकार मैं पकड़ी लूँगा चीते को रास्ते में एक लकड़ भगगा मिलता है वो बोलता है कि बेटा इतनी सुबह तुम कहां जा रहे हो चीता बोलता है कि आज मैं पहली बार शिकार करने जा रहा हूँ इतनी बात सुनकर वो लकडबगा हसने लगता है वो कहता है शिकार करना तुम्हारे बसकी बात नहीं है क्योंकि ना तो तुम्हारे पास शिकार का अन्वव है ना ही शिकार करने की कला इसलिए लौट जाओ, खेलो, कुदो और मस्ती करो शिकार विकार तेरे बसकी बात है ही नहीं ये सुनकर चीते के बच्चे का होसला तूट जाता है और वो खाली हाथ लोटकर वापस आता है घर बैठकर भी उससे सुकून नहीं मिलता वो सोचने लगता है उसके अंदर एक आवाज आती है नहीं तू कर सकता है और उसकी सारी नसों में एक नया जोश आ जाता है अगली सुबा वो उतना ही जोश उतनी ही नई उर्जा के साथ शिकार पर निकल पड़ता है इस बार कुछ दूर जाने के बाद उसे एक बंदर मिलता है बंदर पूसता है बेटा कहां जा रहे हो वो भी इतनी सुबा सुबा चीता बोलता है बंदर मामा मैं सुबे सुबे शिकार करने के लिए निकला हूँ मुझे हर हाल में शिकार करना है बंदर बोला जहां तक मुझे पता है तुम अपनी फूर्ती और ताकत के बल पर एक कुशल शिकारी बन सकते हो और यकीनन तुमें सफलता जरूर मिलेगी ये सुनकर चीता जोश और जुनून से भर गया और कुछी देर में उसने एक छोटे हिरन का शिकार भी कर लिया दोस्तों आपने देखा वहीं है उसकी ताकत वहीं है उसकी फूर्ती लेकिन पहले दिन उसे निराशा हाथ लगी क्योंकि लकड़ बगगे के शब्द से उसका मन खराब हो गया उसकी शमता और शक्तियों पर सवालिया निशान लग चुका था लेकिन अगले दिन बंदर के कुछ सकारात्मक शब्दों ने उसके अंदर एक नया जोच भर दिया उसे खुद पर विश्वास हो गया और वो शिकार करने में सफल रहा दोस्तों जब भी आप UPSC की तयारी करते हैं या किसी भी competition exam की या अपना business बनाना चाते हैं अपने सपने को पूरा करने में लगे हैं तो याद रखना कोई भी लकडबगा मतलब negative person आपकी टांग खीचने के लिए रास्ते में खड़ा होगा क्योंकि बहुत ही कम लोग ऐसे होते हैं जो आपकी शमताओं का आकलन करके आपको आगे बढ़ने के लिए प्रोसाहित करते हैं तो इसलिए आपको अपने अंदर की आवाज को सुनना है और आगे बढ़ते रहना है